Hey guys, how are you doing? Hope you are doing well. My name is Khalique sir and you are watching me on English with Khalique sir. Guys, आज से मैं एक नए सीरीज़ की शुरुआत करने जा रहा हूँ जिसमें मैं कवर करूँगा टेंसेस को, मॉडल्स को, वॉइस को, नरेशन को, आर्टिकल्स को और भी बहुत सारे टॉपिक्स को। लेकिन सबसे पहले मैं बात करूँगा टेंस की, क्योंकि टेंस जो है वो इंग्लिश ग्रामर का सबसे इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। अगर हमको टेंस अच्छी तरीके से आता है तो बाकी के टॉपिक को सीखना हमारे लिए ईजी हो जाता है। तो सबसे पहले हम टेंस को सीखेंगे। कहा जाता है कि टेंस जो है वो इंग्लिश बोलने में थर्टी परसेंट रोल प्ले करता है। तो सबसे पहले बात करते हैं हम टेंस की। गाइज, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि ये एक सीरीज़ ही नहीं बल्कि ये एक जर्नी है हर उस लर्नर के लिए जो इंग्लिश सीखना चाहता है, चाहे उसके इंग्लिश की लेवल वीक हो, कमज़ोर हो, चाहे उसकी अच्छी हो, चाहे वो एग्जामिनेशन की तैयारी करना चाहता हो, चाहे वो इंग्लिश सीखने के, की कोशिश कर रहा हो, ये सब के लिए इक्वल है। तो वीडियो के अंत तक बने रहना है। गाइज़, आप मुझसे वादा कीजिए कि आप पूरी वीडियो देखेंगे, इसकी जितनी भी सीरीज़ है पूरे को देखेंगे। मैं आपसे वादा करता हूँ कि मैं आपको टेंस में पक्का बना दूंगा, आप टेंस के माहिर बन जाएंगे। फिर टेंस आपको कहीं पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपको सारा डाउट्स यही क्लियर हो जाएगा। तो सबसे पहले बात करता है टेंस होता क्या है। टेंस को हिंदी में काल कहा जाता है, उसको उर्दू में ज़माना कहते हैं। Tense is the study of the forms of the verb. क्रिया के विभिन्न रूपों के अध्ययन को काल कहा जाता है। अर्थात क्रिया का वह रूप जो काम के समय को बतलाता है उसे हम टेंस कहते हैं। अर्थात टेंस काम के समय को बतलाता है। अर्थात टेंस जो है वो किसी भी काम को बतलाता है कि वो काम कब होता है या कब हुआ है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर मैं बात करता हूँ आई ईट फूड, मैं खाना खाता हूँ। दूसरा है I am eating food, मैं खाना खा रहा हूँ। तीसरा है I have eaten food, मैं खाना खा चुका हूँ। I will eat food, मैं खाना खाऊंगा। आई एट फूड, मैंने खाना खाया। तो आपने देखा यहाँ पर कि काम जो है वो अलग-अलग समय में हो रहा है। पहला है मैं खाना खाता हूँ, अर्थात ऐसा काम जो मैं आदतन करता हूँ, हैबिचुअल करता हूँ, मेरी, आ, मेरा रूटीन है कि मैं खाना खाता हूँ। I am eating food, मैं खाना खा रहा हूँ, अर्थात मैं अभी खाना खा रहा हूँ। I have eaten food, अर्थात मैंने खाना खा लिया है, मैंने खाना खा लिया अभी अभी। I will eat food, मैं खाना खाऊंगा, मैंने खाया नहीं बल्कि भविष्य में कोई काम होगा। आई एट फूड, मैंने खाना खा लिया या खाया। तो आपने देखा कि यहाँ पर अलग-अलग, अ, एक ही काम अलग-अलग समय में हुआ है। तो बेसिकली टेंस जो है वो क्रिया के समय को बतलाता है कि कौन काम कब हुआ है। टेंस कितने प्रकार के होते हैं? There are three types of tense. Tense तीन प्रकार के होते हैं। पहला है प्रेजेंट टेंस, जिसको हम वर्तमान काल बोलते हैं। अ, दूसरा है पास्ट टेंस, जिसको हम भूतकाल बोलते हैं। तीसरा है फ्यूचर टेंस, जिसको हम भविष्यकाल बोलते हैं। वर्तमान काल जो अभी चल रहा है, भूतकाल जो समय गुजर चुका है, और भविष्यकाल जो आने वाला है। तो सबसे पहले बात करेंगे हम प्रेजेंट टेंस की। प्रेजेंट टेंस क्या है? A verb which denotes present time is called present tense. क्रिया का वह रूप जो वर्तमान समय को बतलाता है उसे प्रेजेंट टेंस कहते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर आई रीड अ बुक, मैं किताब पढ़ता हूँ। तो किताब पढ़ कब पढ़ता हूँ? वर्तमान समय में पढ़ता हूँ, अभी मैं पढ़ता हूँ या मैं इन दिनों पढ़ता हूँ। I am reading a book, मैं किताब पढ़ रहा हूँ। I have been reading a book since morning, मैं किताब सुबह से पढ़ रहा हूँ। I have read a book, मैं किताब पढ़ लिया है, यानी मैंने किताब पढ़ लिया। अब आप यहाँ पर देख रहे होंगे कि वर्तमान समय में काम तो हो रहा है, लेकिन काम अलग-अलग ढंग से हो रहा है। पहला है मैं किताब पढ़ता हूँ, यानी कि मेरी किताब पढ़ने की आदत है या मेरे किताब पढ़ने की रूटीन है। दूसरा है मैं किताब पढ़ रहा हूँ, अर्थात मैं अभी इस वक्त किताब पढ़ रहा हूँ। उस काम में और इस काम में आपको फ़र्क नज़र आ रहा होगा। तीसरा है मैंने किताब पढ़ लिया, अर्थात वर्तमान समय में ही मैंने कोई काम समाप्त कर लिया है। चौथा है मैं सुबह से किताब पढ़ रहा हूँ, अर्थात मेरे किताब पढ़ने की जो क्रिया है वो सुबह को स्टार्ट हुई थी और अभी भी जारी है। तो इसका मतलब ये है कि प्रेजेंट टेंस भी कई प्रकार के होते हैं, प्रेजेंट टेंस के भी काइंड्स होते हैं। चलिए उस पर बात करते हैं। जैसा कि यहाँ पर देखने से मालूम चल रहा है कि there are four types of present tense. Present tense के चार भेद होते हैं। पहला है present indefinite tense, present continuous tense, present perfect tense और present perfect continuous tense. Guys, मज़े की बात यह है कि जितने भेद प्रेजेंट टेंस में होते हैं इक्वल उतने ही भेद पास्ट में होते हैं और उतने ही फ्यूचर में होते हैं।
प्रेजेंट indefinite tense है तो वहाँ हो जाएगा बदल करके past indefinite tense. Present पर कंटिन्यूअस टेंस है तो वहाँ पर पास्ट कंटिन्यूअस टेंस हो जाएगा। प्रेजेंट परफेक्ट है तो पास्ट परफेक्ट टेंस हो जाएगा। प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस है तो पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस हो जाएगा। उसी तरह फ्यूचर में आएंगे तो प्रेजेंट indefinite tense है यहाँ तो वहाँ पर फ्यूचर indefinite tense हो जाएगा। उसके बाद प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस है तो वहाँ पर फ्यूचर कंटिन्यूअस हो जाएगा। प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है तो वहाँ पर फ्यूचर परफेक्ट टेंस हो जाएगा और प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस है तो वहाँ पर फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस हो जाएगा। मतलब ये हुआ कि टेंस जो होते हैं वो एक्चुअल में बारह होते हैं, उसके बारह काइंड्स होते हैं, इक्वली तीनों पार्ट के चार चार होते हैं, चार प्रेजेंट टेंस के, चार पास्ट टेंस के और चार फ्यूचर टेंस के। अब हम वन बाय वन करके सबकी बात करेंगे। एक डे में एक टेंस को कंप्लीट करेंगे, अर्थात चार भाग में से एक भाग को कंप्लीट करेंगे। इस तरह हम बारह दिन में टेंस को अच्छी तरह से कंप्लीट कर, कर सकते हैं। ऐसे करने के लिए तो आसानी से एक दिन में भी कंप्लीट कर सकते हैं, दो घंटे की वीडियो बना करके, लेकिन उसको लोग लंबे समय तक देखेंगे नहीं सही से, वो स्किप कर देंगे वीडियो को। और दूसरी सबसे बड़ी बात ये होगी कि उतनी अच्छी तरीके से डिटेल में नहीं समझ पाएंगे। तो मैं आपको डे बाय डे करके बारह दिन में आपको पर डे एक टेस्ट दे करके मैं आपको सिखाऊंगा और अच्छी तरीके से आपको सब, आपके सब डाउट्स को मैं क्लियर कर दूंगा। तो सबसे पहले बात करते हैं प्रेजेंट indefinite tense की। तो गाइस हम बात करेंगे सबसे पहले present indefinite tense. Present indefinite tense को simple present tense भी कहा जाता है। A verb which denotes present time in simplest form is called present indefinite tense. क्रिया का वह सरलतम रूप जो वर्तमान समय को बतलाता है उसे present tense कहते हैं, simple present tense कहते हैं। क्रिया का वह सरलतम रूप जो वर्तमान समय को बतलाता है उसे simple present tense या प्रेजेंट indefinite tense कहते हैं। जैसे मैं आम खाता हूँ, तो मेरे आम खाने की क्रिया जब मैं जो सेंटेंस बोलता हूँ, बोल रहा हूँ मैं, बिल्कुल सिंपल है, बिल्कुल सरल है। वह किताब पढ़ती है, बिल्कुल सिंपल है। मैं आम खाता हूँ की अंग्रेजी होगी आई ईट फूड। वह किताब पढ़ती है, वह क्या होगा शी रीड्स बुक। अब यहाँ पर आपने देखा होगा कि मैं आम खाता हूँ, मैं जो फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट है वो आई है। आई क्या है? वो करता है, सब्जेक्ट है। ईट वर्ब है, फूड जो है हो गया ऑब्जेक्ट हो गया। Subject plus verb plus object. मैं आपको यहाँ पर एक बात बताता चलूँ कि subject plus verb plus object ये एक ऐसा स्ट्रक्चर है, एक ऐसा रूल है जिस पर हम कह सकते हैं कि सारा का सारा इंग्लिश ट्रांसलेशन उस पर खड़ा हुआ है। मतलब ये हुआ कि जितने भी इंग्लिश ट्रांसलेशन है, जितने भी ट्रांसलेशन हम करेंगे, उसका जो फॉर स्ट्रक्चर है वो यही है, subject plus verb plus object. जिसमें सब्जेक्ट जो होता है वो कर्ता को बोलते हैं, यानी डूअर ऑफ द एक्शन, काम करने वालों को बोलते हैं। वर्ब बोलते हैं क्रिया को, जो काम हम करते हैं उसको हम वर्ब बोलते हैं। और ऑब्जेक्ट बोलते हैं कर्म, यानी कि जो काम किया जा रहा है उसको बोलते हैं हम लोग ऑब्जेक्ट। जैसे जैसे मैं आम खाता हूँ, इसमें जो खाने वाला है यानी कि डूअर ऑफ द एक्शन है वो आई है। क्या है? आई है। मैं क्या खाता हूँ? मैं तो मैं आम खाता हूँ। क्या खाता हूँ? मैं आम खाता हूँ। तो क्रिया का फल किस पर पड़ रहा है? आम पर पड़ रहा है। मैं क्या कर रहा हूँ? मैं खाता हूँ। क्रिया मेरी क्या हो रही है? खाने की हो रही है, अर्थात वर्ब है। तो यहाँ पर वी वन का प्रयोग किया गया है। लेकिन दूसरे सेंटेंस में शी रीड्स बुक, वह किताब पढ़ती है। शी सब्जेक्ट रीड्स बुक, वह किताब पढ़ती है। शी हो गया सब्जेक्ट, रीड्स हो गया वर्ब और बुक हो गया ऑब्जेक्ट। हम लोग हिंदी में जो ट्रांसलेशन करते हैं तो उसमें subject plus object plus verb लगा। जैसे मान लिया कि वह किताब पढ़ती है तो वह हो गया शी, किताब हो गया ऑब्जेक्ट और पढ़ना हो गया वर्ब। वह किताब पढ़ती है, जिसमें सब्जेक्ट वह, ऑब्जेक्ट किताब और वर्ब क्या हो गया? पढ़ना। तो हिंदी में क्या होता है कि वर्ब जो होता है वो अंत में चला जाता है, लेकिन अंग्रेजी में क्या होता है कि वर्ब बीच में रहता है। सब्जेक्ट के बाद वर्ब आता है, उसके बाद ऑब्जेक्ट आता है। तो वह किताब पढ़ती है, she reads a book. Rule है इसका सब्जेक्ट प्लस वी वन या V five plus object. V five किसको बोलते हैं? जिस वर्ब के अंत में एस या ई एस लगा हुआ होता है उसको वर्ब का पांचवा रूप बोलते हैं, अर्थात वी फाइव बोलते हैं। तो आपने सेकंड, अ, अ, सेंटेंस में देखा होगा कि एस लगा हुआ है, रीड के अंत में एस लगा हुआ है, अर्थात ये वी फाइव है। क्या है? वी फाइव है। अब हम जरा सा स्ट्रक्चर, इस स्ट्रक्चर की बात कर लेंगे। तो हमने इसको स्ट्रक्चर में दिया है। पर्सन, सबसे पहले पर्सन कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार के होते हैं। फर्स्ट पर्सन बोलने वाला, सेकंड पर्सन सुनने वाला, थर्ड पर्सन जिसके बारे में हम बात करते हैं। जब भी हम कभी बात करते हैं आपस में तो एक बोलने वाला होता है, एक सुनने वाला होता है और एक वो होता है जिसके बारे में हम बात करते हैं, चर्चा करते हैं, चाहे वो कोई आदमी हो चाहे कोई वस्तु हो, कुछ भी हो सकता है। तो पर्सन कितने होते हैं? First person I, second person you, third person he, she, it, Ram, Sita, कोई भी। उस, उसके बाद नंबर की बात कर लेंगे। नंबर दो प्रकार के होते हैं, एक होता है सिंगुलर नंबर एक वचन, दूसरा होता है प्लरल नंबर बहुवचन। Singular number I, first person singular number I है ना, तो आई ईट फूड, मैं खाना खाता हूं, उसका प्लरल बनेगा वी ईट फूड, हम लोग खाना खाते हैं। Second person you, you eat food, तुम खाना खाते हो, यू ईट फूड, तुम लोग खाना खाते हो। एक बात ध्यान देने की यह है कि सिंगुलर नंबर में भी यू ही आएगा और प्लरल नंबर में भी यू ही आएगा इसमें। Third person he ईट्स, चूंकि थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर में एस ई आई एस लगता है, he eats food, she eats food. It का प्रयोग छोटे पक्षियों के लिए, छोटे जानवर के लिए या फिर निर्जीव पदार्थ के लिए होता है। तो इट का प्रयोग हम यहाँ पर अगर लगाएंगे, इट ईट्स फूड मीन्स कोई छोटा पक्षी, जैसे कोई पक्षी है या बिल्ली है या और भी कोई छोटा जानवर है, उसके लिए हम इट लगाते हैं। Ram eats food, Sita eats food. वह खाना खाता है, वह खाना खाती है, वो कोई नु-, अ, छोटा पक्षी खाना खाता है। राम ईट्स फूड, राम खाना खाता है। सीता ईट्स फूड, सीता खाना खाती है। थर्ड पर्सन का प्लरल होता है दे, अर्थात वे लोग, दे ईट फूड। अब ध्यान देने वाली बात यह है कि थर्ड पर्सन प्लरल नंबर में ए सी आई ई एस नहीं लगता है, अर्थात वी फाइव का प्रयोग केवल और केवल वी फाइव का प्रयोग केवल और केवल थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर में ही किया जाता है। थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर में ही वी फाइव का प्रयोग किया जाता है। अब बात करते हैं हम आगे की। अब देखिए इसकी पहचान क्या है, तो वाक्य के अंत में ता है, ती है, ते है, ते हो, ता हूँ, ती हूँ इत्यादि रहता है, तो हम समझते हैं कि वह वाक्य simple present tense में है। यानी कि जिस हिंदी वाक्य के अंत में ता है, ती है, ते है, ता हूँ, ती हूँ इत्यादि रहता है, वो वाक्य simple present tense समझा जाता है। जैसे एग्जाम्पल तो मैं बाजार जाता हूँ। अब यहाँ देखिए ता हूँ है, मैं बाजार जाता हूँ, क्या होगा इसका इंग्लिश? आई सबसे पहले, मैं का क्या होगा? आई सब्जेक्ट, और उसके बाद क्या है, हम जानते हैं कि अंग्रेजी में subject plus verb plus object आता है, तो सबसे पहले सब्जेक्ट होगा, उसके बाद वर्ब का, वर्ब का क्रिया होगा, वर्ब का काम होगा। तो वर्ब का काम क्या है? जाना, तो क्या होगा आई के साथ? गो। कहाँ जाता हूँ? To market, I go to market. वह दिल्ली में रहता है, वह यानी कि ही, ही मतलब third person singular number. Third person singular number में वर्ब में क्या लगता है? एस या ई एस लगता है। तो सबसे पहले हम सब्जेक्ट की बात करेंगे। सब्जेक्ट क्या है? वह, ही, ही के बाद क्या है? दिल्ली या रहता है, तो रहता होगा। वर्ब की बात करेंगे तो यहाँ लीव्स क्या होगा, कहाँ रहता है? तो इन दिल्ली। सीता खाना बनाती है, तो सब्जेक्ट में क्या होगा? सीता, और वर्ब में क्या देंगे? खाना देंगे या खाना बनाना देंगे? तो वर्ब में जो क्रिया होती है उसको देंगे। तो सीता कुक्स, खाना पकाना कुक्स, क्या पकाती है? तो food. Sita cooks food, Sita खाना पकाती है। ओके, तो ये हो गया आपका affirmative sentence. अब हम लोग चलते हैं negative sentence में।
अब देख लेते हैं हम रूल को। सेंटेंस कई प्रकार के होते हैं। पहला affirmative sentence, जिसको हम पॉजिटिव सेंटेंस भी बोलते हैं। Affirmative sentence में क्या लगता है rule? Subject plus V one या वी फाइव प्लस ऑब्जेक्ट। जैसे वह रोता है या वह दिल्ली में रहता है, तो क्या होगा? ही लिव्स इन दिल्ली। लेकिन negative sentence बनाने के लिए जो रूल है वो रूल चेंज हो जाता है। रूल क्या है? Subject plus helping verb plus not plus V one plus object. अब यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब कौन सा रहेगा? हेल्पिंग वर्ब कितने होते हैं? तो 24 होते हैं। उसके बारे में हम बाद में बात करेंगे, उसके लिए हम अलग वीडियो बनाएंगे, आ, उसमें हम डिटेल बताएंगे आपको। तो subject plus helping verb plus not plus V one plus object. तो हेल्पिंग वर्ब यहाँ पर डू या डज लगता है। क्या लगता है? डू या डज लगता है। अब चलिए इसी एग्जाम्पल में वह दिल्ली में रहता है, तो वह दिल्ली में नहीं रहता है, तो क्या होगा? He does not live in Delhi. अब यहाँ पर आपने देखा कि डज का प्रयोग हुआ, डू और डज, डू और डज। तो डज का प्रयोग कहाँ पर होगा और डू का प्रयोग कहाँ पर होगा, यह ध्यान देने वाली बात यह है। तो थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर में, यानी कि ही, शी, इट और किसी भी नेम के साथ डज का प्रयोग होता है, और आई, वी, यू, दे और किसी भी प्लरल के, के साथ हम डू का प्रयोग करते हैं। डज का प्रयोग कहाँ करते हैं? सिर्फ और सिर्फ थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर में, ही के साथ डज, शी के साथ डज, इट के साथ डज या किसी भी नाम के साथ डज लगता है। जैसे वह दिल्ली में नहीं रहता है तो he does not live in Delhi. Sita खाना नहीं पकाती है तो क्या होगा? Sita does not cook food. Sita does not cook food. चलिए कुछ एग्जाम्पल और लेते हैं। राम व्यायाम नहीं करता है, तो राम कौन सा पर्सन है? थर्ड पर्सन है। राम डज नॉट, और व्यायाम करना टेकिंग एक्सरसाइज, तो क्या होगा? टेक एक्सरसाइज। ठीक है, क्लियर हो गया यहाँ पर negative sentence. अब हम लोग बात करते हैं यहाँ पर Interrogative sentence. Interrogative sentence बोलते हैं question word को, यानी कि प्रश्नवाचक वाक्य। ऐसे वाक्य जिससे हम प्रश्न पूछते हैं, जिससे प्रश्न पूछा जाता है, उसे हम बोलते हैं Interrogative sentence. Interrogative sentence भी दो प्रकार के होते हैं, एक होता है question word, दूसरा होता है wh word. ये भी एक डिटेल टॉपिक है, इसके इसके लिए भी हम एक अलग सी टॉपिक, एक वीडियो बना करके आपको हम अपलोड करेंगे।
तो interrogative sentence question word, question word में सबसे पहला है helping verb plus subject plus V one plus या ऑब्जेक्ट। यहाँ पर देखने वाली बात यह है कि सब्जेक्ट प्लस वी वन या वी फाइव प्लस सब्जेक्ट था, लेकिन यहाँ पर subject plus helping verb plus not plus V one plus object, सिर्फ वी वन है, वी फाइव यहाँ पर नहीं है, तो हम वी फाइव का प्रयोग यहाँ पर नहीं करेंगे। वी फाइव की जगह डू या डज वहाँ पर लगाते हैं हम लोग हेल्पिंग वर्ब में। Interrogative sentence में पहला helping verb plus subject plus V one plus object, है ना। अब हम एक प्रश्न, एक हम सेंटेंस बनाते हैं, क्या राम दिल्ली में रहता है? क्या, क्या राम दिल्ली में रहता है? तो सबसे पहले हम लाएंगे हेल्पिंग वर्ब। तो आपको पता है थर्ड पर्सन के लिए हम लोग क्या लगाते हैं, थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर के लिए हेल्पिंग वर्ब में डज लगाते हैं। क्या लगाते हैं? Does Ram live in Delhi. क्या तुम किताब पढ़ते हो? अब तुम जो है यू, यू कौन सा पर्सन है? सेकंड पर्सन है। सेकंड पर्सन के लिए डज का प्रयोग नहीं होगा बल्कि डू का प्रयोग होगा। तो क्या लगाएंगे? डू यू रीड बुक। क्या मैं इंग्लिश बोलता हूं? तो मैं क्या है? First person singular number, do या डज? डू। क्या होगा? डू आई स्पीक इंग्लिश। ठीक है। अब उसी तरह Interrogative sentence में इंट्रोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस अर्थात प्रश्नवाचक वाक्य में नकारात्मक वाक्य है, जैसे क्या राम दिल्ली में नहीं रहता है, तो क्या बनेगा? Does Ram, does Ram not live in Delhi. Does Ram not, does Ram not live in Delhi, not वहां पर जुड़ जाएगा। दूसरा है W H word. W H word भी प्रश्नवाचक वाक्य का ही एक पार्ट है जिसमें सेंटेंस क्या से शुरू नहीं होता है बल्कि नाउन या प्रोनाउन से शुरू होता है। जैसे राम दिल्ली में कहाँ रहता है, क्या राम दिल्ली में नहीं रहता बल्कि राम दिल्ली में कहाँ रहता है। तो सबसे पहले हम जो, अ, पुट करेंगे कहाँ का डब्ल्यू एच वर्ड, क्या चीज़, तो कहाँ का क्या होगा? वेयर। क्या होगा? वेयर। सबसे पहले डब्ल्यू एच पुट करेंगे, उसके बाद जो हेल्पिंग वर्ब है स्ट्रक्चर जो पहला वाला वही पुट कर देंगे। तो वेयर, और राम कौन सा पर्सन है? Third person singular number, does का प्रयोग होगा, तो क्या होगा? Where does subject Ram verb live, और कहाँ ऑब्जेक्ट में? दिल्ली। राम दिल्ली में कहाँ रहता है? तो यहाँ पर है क्या राम दिल्ली में रहता है, does Ram live in Delhi. Ram Delhi में कहाँ रहता है, तो सबसे पहले कहाँ डालेंगे डब्ल्यू एच वर्ड में, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब में डज डालेंगे। सब्जेक्ट में क्या है?
राम, उसके बाद वर्ब में क्या है? रहना, लीव, और ऑब्जेक्ट में क्या है? कहाँ रहना? तो दिल्ली में रहना। राम दिल्ली में कहाँ रहता है? मैं तुम्हारे लिए क्या नहीं करता हूँ, मैं तुम्हारे लिए क्या नहीं करता हूँ, तो क्या की इंग्लिश क्या होगी? क्या की इंग्लिश होगी व्हाट। क्या होगी? व्हाट। और उसके बाद आई है, फर्स्ट पर्सन है, तो फर्स्ट पर्सन के लिए डू या डज, तो do, what do. उसके बाद सब्जेक्ट, सब्जेक्ट में कौन तुम्हारे लिए क्या नहीं करता, तो मैं, क्या होगा? आई, व्हाट डू आई। उसके बाद नॉट है, नेगेटिव सेंटेंस है तो नॉट, और क्या करते हैं तो कुछ करते हैं, डू, किसके लिए? फॉर यू, मैं तुम्हारे लिए क्या नहीं करता, what do I not do for you, मैं तुम्हारे लिए क्या नहीं करता हूँ। ठीक है, मैं कुछ एग्जाम्पल दे रहा हूँ आपको। अ, हमने affirmative sentence, negative sentence, interrogative sentence, question word, interrogative sentence, W H word, interrogative negative sentence भी हमने पढ़ लिया। अब हमको, अब हम एक, अ, इसको थोड़ा बनाएंगे, है ना, सब सेंटेंस को, अ, एक एक करके बनाते हैं। जैसे पहला है राम आम खाता है, affirmative sentence है, पॉजिटिव सेंटेंस है, तो क्या हम लगाते हैं rule, subject plus V one या वी फाइव प्लस ऑब्जेक्ट। तो कर्ता कौन है, सब्जेक्ट कौन है, तो राम ईट्स मैंगो। राम क्या करता है? राम आम खाता है। राम के साथ क्या लगा वर्ब में? ईट्स लगा। क्यों लगा? क्योंकि Ram third person singular number है। अगला है राम आम नहीं खाता, तो हम पता है subject plus helping verb plus not plus V one plus object, तो क्या होगा? राम, और हेल्पिंग वर्ब में क्या लगता है? डू या डज लगता है, तो क्या लगाएंगे यहाँ पर हम? राम चूंकि थर्ड पर्सन है तो क्या लगेगा? डज लगेगा। Ram does not eat mango. Interrogative sentence में क्या सीता पढ़ती है, तो helping verb plus subject plus V one plus object, तो क्या होगा? डज सीता, डू या डज का प्रयोग होता है, चूंकि Sita third person singular number है तो यहां पर डू नहीं बल्कि डज होगा। Does Sita read, does Sita read. क्या सीता नहीं गाती है, क्या सीता नहीं गाती, इंटरोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस क्या होगा फिर? डज सीता, नेगेटिव है तो क्या होगा? नॉट। क्या करती है? गाती है, तो क्या होगा गाने का? सिंग। अगला है तुम कब पढ़ते हो, तो कब की इंग्लिश होती है डब्ल्यू एच में व्हेन। क्या होती है? व्हेन मतलब कब, तुम कब पढ़ते हो। तो सबसे पहले डब्ल्यू एच लगा देंगे व्हेन, उसके बाद फिर हम लगाएंगे हेल्पिंग वर्ब, तो व्हेन के साथ डू, चूँकि यू है और तुम है, यू का प्रयोग होता है, यू के लिए क्या लगता है? डू लगता है। व्हेन डू यू रीड, तुम कब पढ़ते हो। तुम क्यों नहीं पढ़ते हो, क्यों का क्या होता है?
वाई क्या होता है? वाई। तो वाई, वाई के साथ फिर लगेगा डू, डज नहीं लगेगा चूंकि यू के साथ सेकंड पर्सन के साथ डू लगता है। वाई डू यू नॉट है तो क्या होगा, नेगेटिव है तो क्या होगा, नॉट, और क्या है, पढ़ना, why do you not read. तो चलिए गाइस, आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर के बटन ज़रूर दबाइएगा और प्लीज़ सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा, ताकि मैं इंस्पायर होकर आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियोस आगे लाता हूँ। आज मेरा पहला दिन है, देखिए।